हेलो फ्रेंड, आप सभी का आपके यूट्यूब चैनल पे एक बार फिर से स्वागत है। और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं बिहार पुलिस दरोगा का मेंस का एग्जामिनेशन का सिलेबस के बारे में कि मेंस में क्या-क्या पूछा जाता है। और मैं आपको साथ में QUESTION भी दिखा दूंगा जो पिछले दो साल जो आए हैं, और उस पर मैं एनालिसिस भी किया हूँ कि किस SUBJECT से कितने QUESTION पूछे गए हैं, वो भी आपको इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आप जानते हैं कि आपके सामने जो सिलेबस दिख रहा है इसके अंदर आठ SUBJECTS हैं, जिसमें अगर मैं बात करूँ कौन-कौन SUBJECT हैं, अगर देखा जाए तो सबसे पहला करंट अफेयर देखने को मिलेगा, साथ में आपको हिंदी का भी मिलेगा, उसके बाद साइंस का भी लेंगे, उसके बाद हिस्ट्री हो गया, उसके बाद ज्योग्राफी हो गया, उसके बाद पॉलिटी यानी सिविक्स हो गया, और साथ में इकोनॉमिक्स हो गया। इतने SUBJECT जो हैं आपके एग्जामिनेशन के अंदर पूछे जा रहे हैं। और मैंने और सभी का यहाँ पर आपको मैंने आपको दिखाने की कोशिश किया है सिलेबस। जैसे सबसे पहले यहाँ पे देखिए करंट इवेंट्स के बारे में पूछा गया है कि करंट इवेंट में क्या पूछा जा सकता है। अगर करंट अफेयर अभी कल्चर और रिलीजन से कुछ भी QUESTION होगा तो वो बन सकता है। साथ में माउंटेन्स के बारे में यानी पोर्ट्स के बारे में, हार्बर्स के बारे में, कहीं स्पोर्ट्स के बारे में ध्यान रखिएगा। बिहार में इस बार QUESTION जो है स्पोर्ट्स से बहुत ही ज़्यादा पूछा जा रहा है। अगर हम बात करें बिहार दरोगा का ही जो पीटी का एग्जामिनेशन हुआ तो आप लोगों को पता ही होगा कि स्पोर्ट्स से QUESTION उसमें अच्छे खासे पूछे ही जा रहे हैं। साथ में अगर बात करें तो हमारे नेबर्स कंट्री जितने भी हैं यानी पड़ोसी देश जितने भी हैं उसके बारे में, साथ में इंडियन हेरिटेज यानी कि भारत का जो भी हेरिटेज कल्चर जो है उसके बारे में कि कौन सा भी शामिल किया गया है, किसे कौन सा अवार्ड मिला गया है, कौन सा फिल्म को अभी जो अभी कह सकते हैं ऑस्कर अवार्ड के लिए किया गया है, कौन कौन से अभी मॉन्यूमेंट्स पे हम बनाए गए हैं या बनाने वाले हैं, ऐसा कुछ QUESTION। उसके बाद कौन से डिजीज यानी कोरोना के चलते या अभी जो आया आपका ओमिक्रॉन है उसके में कोई बेस्ट QUESTION पूछेगा, ऑथर्स के बारे में, अवार्ड्स के बारे में पूछा जाएगा, साथ में कोई फुल फॉर्म सबके साथ में पूछा जाएगा। आपके यहाँ कोई भी अपॉइंटमेंट हुए, कहीं कभी प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति कहीं कभी अपॉइंट हुए हैं, या किसी का सीईओ हो गया, किसी चीज़ का एम्बेसडर हो गया, ये सभी QUESTION जो है करंट अफेयर में देखने को मिलता है। तो करंट अफेयर एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है एग्जामिनेशन के अंदर। तो आप कौन से करंट अफेयर पढ़ेंगे, किस किताब को पढ़ेंगे, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, ये आपके ऊपर है। अगर आप रेगुलर पढ़ रहे हैं करंट अफेयर कहीं पेपर से या किसी वीडियो के माध्यम से, तो आपको करंट, करंट अफेयर में कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। हिंदी की बात करते हैं तो हिंदी का सिलेबस जो है आपको सबसे अच्छा क्या है कि आपको प्रीवियस ईयर QUESTION देख लेना है, वहाँ से पता चल जाएगा कि QUESTION कैसा पूछा जा रहा है। तो यहाँ पे देखिए सेंटेंस एरर के बारे में पूछेगा, साइनम्स एंटोनिम्स यानी कि पर्यायवाची विलोम शब्द पूछेगा, सेंटेंस करेक्ट यानी कि आपको कह सकते हैं वाक्य को शुद्ध करने के लिए यहाँ पे बोला जाएगा, खाली जगह को भरने के लिए बोला जाएगा, और कुछ क्लोज टेस्ट यहाँ देखने को मिलेगा, वो यहाँ पे हो सकता है।
उसके बाद अगर हम बात करते हैं जनरल स्टडीज़ की, तो जनरल स्टडीज़ का मतलब यहाँ पे सिविक्स, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स, चार SUBJECT जो मिला के बोला जा रहा है, जहाँ पर आपका इंडियन हिस्ट्री पूछेगा, इंडियन पॉलिटी पूछेगा, इंडियन इकोनॉमी, इंडियन ज्योग्राफी, ये सभी QUESTION यहाँ पे पूछने वाले हैं। साथ में कुछ स्पोर्ट्स, बैंकिंग से रिलेटेड को भी QUESTION यहाँ पे पूछे जा सकते हैं। बट मैं आपको यहाँ दिखाऊंगा सिलेबस QUESTION भी दिखाने वाला हूँ, सिलेबस में भी दिखाऊंगा कि कितने QUESTION अभी तक पूछे गए हैं सभी SUBJECT से। साथ में बात करते हैं जनरल साइंस की, तो जनरल साइंस का मिनिमम आपको टेंथ तक का तो नॉलेज अच्छा खासा होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का बायोलॉजी पूछेगा, फिजिक्स पूछेगा, केमिस्ट्री पूछेगा। यहाँ में मिनिमम टेंथ ट्वेल्थ का आपको यहाँ पर जानकारी अच्छी तरह से साइंस में होनी चाहिए, क्योंकि टेंथ और ट्वेल्थ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है साइंस के अंदर। और QUESTION जो है साइंस के अंदर मार्जिन भी बहुत ज़्यादा है, मैं आपको वीडियो में दिखाऊंगा कि कितना QUESTION पूछा गया है। उसके बाद अगर बात करते हैं इंडियन हिस्ट्री और ज्योग्राफी ऑफ इंडिया की बात करते हैं, तो सोशल स्टडी के अंदर Indian history, culture, geography, environment, economics, freedom movement, freedom movement बहुत बड़ा रोल, इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है एग्जामिनेशन के अंदर। साथ में आपका पॉलिटी से, कॉन्स्टिट्यूशन से पूछा जाता है, पंचायती राज व्यवस्था से पूछा जाता है, एग्रीकल्चर से, नेचुरल रिसोर्स में जैसे कि कहीं फैक्ट्री के बारे में, कहीं कौन सा रिसोर्स कहाँ अवेलेबल है उसके बारे में। साथ में मैथमेटिक्स का देखा जाए तो मैथमेटिक्स भी एक अच्छा खासा रोल प्ले करता है, ये भी कम से पाँच से छः QUESTION एग्जामिनेशन में पूछ ही लिए जाते हैं, जो कि कुछ कुछ दो तीन QUESTION ऐसे भी देखने को मिलेगा जो इंटर बेस्ड पे होते हैं, लेकिन नॉर्मल QUESTION रहेगा, ज़्यादा हार्ड नहीं रहने वाला है। तो यहाँ पे देख सकते हैं सिलेबस क्या क्या है, तो सिंप्लीफिकेशन पूछा जाएगा, एवरेज से QUESTION पूछता है, परसेंटेज से पूछा जाएगा, टाइम एंड वर्क से, एरिया से पूछा जाता है, प्रॉफिट एंड लॉस से QUESTION पूछा जाएगा, सिंपल एंड कंपाउंड इंटरेस्ट से पूछा जाता है, टाइम एंड स्पीड से पूछा जाता है, बार ग्राफ से, पिक्टोरियल ग्राफ से, और इन्वेस्टमेंट यानी कि और यहाँ पे H C F L C M से पूछा जाता है, चार्ट यानी कह सकते हैं चार्ट इंटरप्रिटेशन से भी QUESTION पूछा जाता है। उसकी बात करते हैं रीजनिंग के बारे में, तो रीजनिंग में देख सकते हैं जैसे कि आपका यहाँ पे बेसिक रीजनिंग भी आपको चार से पाँच QUESTION है, कम से कम से कम आठ नौ QUESTION में कभी कभी देखने को मिल जाता है, लेकिन नॉर्मली चार से पाँच QUESTION का वेरी करने को देखने को मिलेगा। जहाँ पे आपको स्पेस विजुअलाइजेशन के बारे में, सिमिलरिटी के बारे में, प्रॉब्लम सॉल्विंग हो गया, जजमेंट के बारे में, डिसीजन मेकिंग के बारे में, या आप कह सकते हैं आपका वेन डायग्राम्स के बारे में, या आपको फिल इन द ब्लैंक्स जिस तरह देखने को मिलता है उस प्रकार से एक अरिथमेटिक सीरीज के बारे में, ये सभी QUESTION देखने को मिलता है। तो अब हम बात करेंगे आपको नए QUESTION जो अभी पूछे गए हैं लास्ट दो साल के, उसके बारे में पूछ बात करते हैं कि इसमें कौन-कौन QUESTION कैसे प्रकार, प्रकार के पूछे गए हैं। तो यहाँ पे देख रहे हैं QUESTION बिहार दरोगा का मेंस का QUESTION है जो 2017 में पूछा गया था। अब यहाँ पे देखिए QUESTION किस प्रकार का पूछा जाता है। QUESTION मैंने जितना देखा उसमें पता चला कि QUESTION तो हार्ड नहीं पूछा जाता, नॉर्मली QUESTION रहता है जो कि आप इजीली बना सकते हैं। अगर आप एन सी ई आर टी कंप्लीट किए हुए हैं तो आपको मैक्सिमम QUESTION यहाँ पर आप बना ही लीजिएगा। जैसे QUESTION पूछ लेता है उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश के अवकाश ग्रहण की उम्र कितनी होती है, यानी कि उसका रिटायरमेंट एज क्या होता है, तो पैंसठ साल या बासठ साल, साठ साल जैसा QUESTION जो रहता है आपको यहाँ पर बनाना होता है। उसी प्रकार से 2017 में बनाए गए विश्व रेडियो दिवस का विषय क्या था, यानी करंट अफेयर से QUESTION पूछ लिया गया है। अब देखिए उसी प्रकार से QUESTION पूछा जाता है आवर्त सारणी में किसने तैयार की थी, यानी आवर्त सारणी यानी पीरियोडिक टेबल किसने स्टार्ट किया था, उसके बारे में पूछा गया है कि कौन तैयार किया था इसके।
उसी प्रकार से पूछा भारत के राष्ट्रपति द्वारा नियुक्ति नहीं होता, इनमें से कौन सा भारत के राष्ट्रपति द्वारा नियुक्ति इसका नहीं किया जाता है, तो प्रधानमंत्री का, राजदूत का, भारत के मुख्य न्यायाधीश या उपराष्ट्रपति का, तो यहाँ पे आपको ये आंसर देना होता है। उसी प्रकार से देखिए विभिन्न राजनीतिक दलों के स्वीकृति राष्ट्रीय पार्टी अथवा प्रादेशिक पार्टी के रूप में कौन प्रदान करता है, तो वही यहाँ पर QUESTION है कि वही राजनीतिक पार्टी को कौन बताता है, रीजनल पार्टी है या आपका नेशनल पार्टी है, तो कौन प्रदान करता है, चुनाव आयोग है, पार्लियामेंट है, राष्ट्रपति है, ये सभी QUESTION है। ये 2017 का QUESTION है, तो यहाँ पूछा गया था बिहार के उप मुख्यमंत्री कौन है, तो उस टाइम शायद सुशील कुमार मोदी ही थे, तो उसका आंसर सही हो जाता। तो 17 का QUESTION था। करंट अफेयर में इस प्रकार का QUESTION, बेसिक QUESTION पूछा जाता है। जहाँ पर ज्योग्राफी की बात करते हैं तो यहाँ लिखा जो राज्य नहर सिंचाई पर सर्वाधिक आश्रित है वो कौन से राज्य हैं, तो यहाँ पर ऑप्शन है बिहार है, पंजाब है, उत्तर प्रदेश है, आंध्र प्रदेश है। तो ऐसे QUESTION में याद रखिएगा ज़्यादातर जो QUESTION होता है आंसर वो आपके राज्य के ही होते हैं, लेकिन इस QUESTION के हिसाब से पंजाब इसका सही आंसर हो सकता है। उसी प्रकार से हिस्ट्री का QUESTION देख लीजिए, तो यहाँ लिखा सूफी संत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती का उस उर्स कहाँ मनाया जाता है, तो फतेहपुर सीकरी, अजमेर शरीफ, बिहार शरीफ, आगरा, तो आपको यहाँ पे बताना होगा। उसी प्रकार से देखिए हिस्ट्री के अंदर QUESTION पूछा गया है कि हिस्ट्री का नहीं ज्योग्राफी का ही है कि सुदूर पूर्व में जो देश का सर्वाधिक लंबी सीमा बनता है वह कौन सा है, तो यहाँ पे QUESTION उसी प्रकार का है। उसी प्रकार से देखिए ज्योग्राफी का QUESTION देखने को मिला है, स्लेट रूपांतरित रूप है, किसका रूपांतरित है, टाल्क का, ग्रेनाइट का, शैल का, संगमरमर का, उस प्रकार से बताना होता है। उसी प्रकार से देखें सिंधु घाटी के बारे में पूछा, सिंधु नदी के बारे में पूछा है कि इसकी लंबाई कितनी है, तो कितनी 2700 किलोमीटर है, 2900 किलोमीटर, 3300 किलोमीटर है, वो यहाँ पर समझाना होता है। उसी प्रकार से हिस्ट्री का QUESTION देखेंगे तो सिख के गुरु में गुरु गोविंद सिंह थे, प्रथम गुरु थे, द्वितीय गुरु थे, दसवें गुरु थे, पांचवें गुरु थे। इस प्रकार के बेसिक QUESTION पूछ रहा है, ज़्यादा हार्ड नहीं पूछेगा। कनिष्क के राजा थे, कहाँ के थे, मौर्य के थे, गुप्त के थे, कुषाण के थे, पाल वंश के थे, तो आपको ये आंसर देना होता है, जो कि नॉर्मली सब बच्चे को आता ही होगा। भारत पर आक्रमण करने वाले पहला मुसलमान शासक कौन था, तो यहाँ पर आपको बताना था, जिसका मोहम्मद बिन कासिम से इसका सही आंसर होता है। तो इस प्रकार से यहाँ पे QUESTION बनता है। और तुर्की शासक पूछेगा तो आपको यहाँ पे मोहम्मद गौरी दे देना होता है। इस प्रकार से QUESTION पूछेगा। ज्योग्राफी में देखिए कितना आसान QUESTION पूछता है कि पृथ्वी अपनी धुरी पर घूमती है कितने घंटों में, तो आपको आंसर इस पर बताना है कि सत्ताईस घंटा छप्पन मिनट चार सेकंड में घूमती है। उसी प्रकार से ग-, जो ग्रहण जो लगती है सूर्य की परिक्रमा करने में अट्ठासी दिन कौन सा आप कह सकते हैं कौन सा ग्रह लगाता है, शुक्र लगाता है, बुध लगाता है, मंगल, वरुण, आपको ये बताना होगा। उसी प्रकार से यहाँ पर ट्राइबल से पूछता है, यानी जनजाति से QUESTION पूछा गया है। और ये जनजाति जो QUESTION है ये दो बार पूछा गया है, अठारह में पूछा गया, सत्रह में पूछा गया है। तो ये जो मेघालय और जो कह सकते हैं असम के में रीजन में जो पाए जाते हैं वो आपको ध्यान रखना है। गारो जानतिया जो मिलते हैं वो, वो आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। तो गारो जनजाति कहाँ के हैं, मेघालय के हैं, असम के हैं, ये आपको याद रखना है। और उसी प्रकार से कोई भी और साइंस देखिए, एक QUESTION पूछा गया भारत के बुलबुल यानी नाइटिंगेल ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है, तो विजय लक्ष्मी पंडित को कहा जाता है, सरोजिनी नायडू को कहा जाता है, सुचेता कृपलानी को कहा जाता है, अरुणा आसिफ अली को कहा जाता है। इस, इस प्रकार का QUESTION आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। साइंस के QUESTION अगर बात करते हैं तो देखिए कैसा QUESTION पूछा है, एक अणु का एक मोल के बराबर होते हैं, यानी एक मॉलिक्यूल कितने मोल के बराबर होते हैं, तो इसका आंसर आपको पता ही होगा। किस यौगिक का अणु संख्या चालीस होता है, यानी किस यौगिक का यानी किसी कंपाउंड का जो सम जो है 40 होता है, तो आपको यहाँ पे बताना होता है। तो जो भी बच्चे को यहाँ पर केमिकल फार्मूला अगर आता होगा बनाने के लिए उसको या याद होगा तो वो आंसर इजीली कर सकते हैं। उसी के बाद देखिए प्लास्टर ऑफ पेरिस का फॉर्मूला क्या होता है, तो C S A four H two into H two होता है, ऐसा QUESTION पूछा जाता है कि साइंस का QUESTION है। अब चलिए बात करते हैं, इसी प्रकार से पूरा QUESTION यहाँ पे दिया गया है 2017 के अंदर, और मैंने इसका एनालिसिस किया है कितने QUESTION कहाँ कितने पूछा गया है। अब चलिए बात कर लेते हैं 2018 के QUESTION का। तो यहाँ पे देख सकते हैं 2018 में मेंस एग्जामिनेशन हुआ था, तो यहाँ पे भी QUESTION पूछा गया है। जैसे QUESTION यहाँ पूछा गया था आपको अब कि सुनहरा चावल किस रोग के बचाव में सहायक होता है, यानी कि साइंस का QUESTION है, तो यहाँ पर आपको बताना था बेरी बेरी में, जीरोथेपिलिया में, या गल, गलगंड में, या पेलागा में, ऐसा QUESTION पूछा गया है। उसी प्रकार से देखिए करंट से पूछ कह सकते हैं, करंट से है या एनवायरनमेंट से है, जो भी कह सकते हैं आप इसको। तो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल किससे संबंधित है, तो ओजोन परत के संरक्षण जो होता है इसको बताना होता है। उसी प्रकार से देखेंगे तो वहाँ स्वच्छ जल की मछलियाँ कौन सी होती है, कहाँ पाई जाती है, तो रोहू कैसी मछली है, जंग स्वच्छ पानी में पाई जाती है, कतला पाया जाता है, कुत्ता मछली, इलेक्ट्रिक रे, ऐसा QUESTION पूछा गया है। तो आपको यहाँ पर सिलेक्शन करना होता है ए बी सी के हिसाब से, तो आपका ये आंसर बन जाता है। उसी प्रकार से यहाँ पर्वत चोटी हो गया, माउंटेन से QUESTION पूछ लेता है कि भारत की सबसे ऊंची चोटी है, कौन सी चोटी इसमें भारत का नहीं है या भारत की है, ऐसा QUESTION पूछा गया है। इसी प्रकार से देखिएगा नीचे की इतिहास का QUESTION कैसा पूछा गया, गुलबदन बेगम ने किसके कहने पर हुमायूं नामा लिखा था, वो QUESTION पूछा गया है। फिर आपका यहाँ पे हो गया सीरी शहर सीरी का दुर्ग किसका निर्माण किसने करवाया था, शेरशाह सूरी, फिरोज शाह तुगलक, खिलजी, इल्तुतमिश, जो भी यहाँ QUESTION है आपको बताना है। तो शेरशाह का मकबरा कहाँ है ये पूछा गया है, तो वही देखिए यहाँ पे इसका आंसर तो हो जाता है, आपको पता ही होगा, जहाँ पे ऑप्शन था उसके हिसाब से आपको मारना था। और उसी प्रकार से QUESTION बहुत बेसिक बेसिक है। जैन के तेईसवें तीर्थंकर कौन थे, महावीर थे नहीं, ऋषभ देव उसका सही आंसर होता, या पार्श्वनाथ होता तो पार्श्वनाथ सही हो जाता। आपके हिसाब से जो भी आपको इसका आंसर पता है तो आप इसका इजीली कर सकते हैं। बहुत आसान QUESTION, ज़्यादा हार्ड QUESTION नहीं है। जैसे कि फिर पूछा गया है मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई थी, तो हर बच्चे इसको सही से मार देंगे 1906 या 1905, जो आपको बताना है, तो आपके लिए जो सही है। उसी प्रकार जनगणना से QUESTION पूछा जाएगा, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला राज्य कौन सा था, तो आपको वो बताना है। करंट अफेयर से भी QUESTION पूछा जाता है। तो इस प्रकार से अब यहाँ पे मैंने बहुत से QUESTION देखा है, तो यहाँ पे बहुत से QUESTION को यहाँ पर देखने को आपको मिलेगा। तो यहाँ देखिए पूरा 100 QUESTION है जहाँ पे आपको हर QUESTION यहाँ पे मिल, देखने को मिल रहा है। अब देखिए मैथ की बात करते हैं तो मैथ में कुछ इस प्रकार का वैल्यू दिया हुआ आपको यहाँ मान बताना है। उसी प्रकार देखिए यहाँ इंटर पे यहाँ QUESTION पूछा गया, इंटर बेस पर है, ये QUESTION यहाँ पे देखने को मिला है कि इस प्रकार का इंटर से QUESTION जो भी बच्चे इंटर अच्छे से किए होंगे तो उनको ये मैथ बन जाएगा। उसी प्रकार से ए बी सी गुणवत्तर श्रेणी है तो तब लोग ए लोग बी लोग सी का मान क्या होगा वो आपको पूछा गया है। तो ये से मैथ्स का भी QUESTION टेंथ और ट्वेल्थ दोनों को थोड़ा सा मिला के किया गया है। अब चलिए हम बात कर लेते हैं कि टोटल 2017 में QUESTION कितने SUBJECT से कौन-कौन कितने नंबर आए हैं और 2018 में कि कितने QUESTION कितने SUBJECT से आए हैं। चलिए अब उस पर चलते हैं।
जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं 2017 के अंदर है जो साइंस का SUBJECT है उसके अंदर आपका 33 QUESTION पूछा गया था, यानी 33 QUESTION जो है आपका साइंस में पूछा गया था, यानी बहुत ही बड़ा मार्जिन था उस, उस टाइम 2017 के अंदर। अब बात करेंगे पैटर्न क्या उसमें थोड़ा चेंजिंग हुआ है कि नहीं, वो भी हम बात कर लेंगे। अब देखिए हिस्ट्री में QUESTION 20 QUESTION पूछा गया था, ज्योग्राफी में देखें तो 4 QUESTION बहुत ही कम पूछा गया था, पॉलिटी में 18 QUESTION पूछा गया था, इकोनॉमिक्स में 3 QUESTION पूछा गया था और करंट अफेयर में 8 QUESTION पूछा गया था। मैथ और रीजनिंग इसमें जो 17 में नहीं था, लेकिन 2018 की अगर बात करते हैं तो इसमें आपको ये देखने को मिलेगा। जैसे 2018 का यहाँ पर है, जहाँ पे देख सकते हैं साइंस का यहाँ पे जो QUESTION है वो पैटर्न यहाँ पे कम किया, यानी 16 नंबर यहाँ पे पूछा गया, जहाँ पहले 33 नंबर पूछा गया था अब यहाँ पे कम हो गया। उसी प्रकार से अगर देखेंगे तो यहाँ पे हिस्ट्री के बारे में है, तो हिस्ट्री का 17 QUESTION पूछा गया था, जबकि 2017 के अंदर 20 QUESTION पे पूछा गया था। ज्योग्राफी की बात करते हैं तो ज्योग्राफी का पैटर्न बहुत ही 17 में बहुत ही कम था, जो कि 4 QUESTION मात्र पूछा गया था, लेकिन 2018 के अंदर इसको 23 QUESTION कर दिया गया, बहुत ज़्यादा QUESTION पूछा गया। पॉलिटी की बात करते हैं 15 QUESTION इसमें पूछा गया है, जबकि 2017 में पॉलिटी का जो QUESTION था वो 18 QUESTION पूछा गया था, यानी कि नॉर्मल ये तो दिक्कत नहीं है। इकोनॉमिक्स की बात करते हैं तो 2018 में 7 QUESTION पूछा गया था, वही अगर बात करते हैं 2017 के अंदर आपको वहाँ पर 4 या 3 QUESTION देखने को मिला था। अगर हम बात करते हैं मैथ और रीजनिंग के बारे में, तो मैथ और रीजनिंग भी 6 QUESTION और 13 QUESTION देखने को मिला था, जबकि 2017 के अंदर इस प्रकार से कोई भी QUESTION नहीं पूछा गया था और मैथ और रीजनिंग का, लेकिन हो सके अब तो मैथ और रीजनिंग यहाँ पे पूछा जाएगा। मैथ ज़्यादा QUESTION नहीं था, 6 QUESTION था, और रीजनिंग की अगर बात करते हैं तो 13 QUESTION पूछा गया था, यानी रीजनिंग का वेटेज ज़्यादा देखने को मिला था। करंट अफेयर्स में वेटेज बहुत ही कम था, 3 QUESTION था, जबकि 2017 के अंदर जो करंट अफेयर का जो ऑप्शन था आपको 8 QUESTION पूछा गया था। तो करंट अफेयर ज़्यादा मैटर नहीं करता है, लेकिन आपको 5 से वही 8 से 10 QUESTION देखने को मिलेगा करंट अफेयर। बाकी जो बचता है 4-5 SUBJECT science, history, geography, polity और इकोनॉमिक्स, ये आपका मैक्सिमम रेंज हो जाता है, आप मैक्सिमम QUESTION नंबर इसी से आते हैं। तो अगर आशा कर तो इस प्रकार से आप तैयारी कर सकते हैं। तो यहाँ पे 5 कोर SUBJECT है इसके, आपको यहाँ पे अच्छी तैयारी से कर लेना है। अगर आप लूसेंट का भी किताब पढ़ लेते हैं तो आप इसे मैक्सिमम नंबर ऑफ QUESTION आप इसमें टच कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ दोस्तों इस प्रकार से आपको पूरा समझ में आ गया होगा कि कैसे इसको क्या पढ़ना है। तो आशा करता हूँ वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो thank you for watching this video.